Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे israel का नया हरकत को लेके। और इस बार israel ने क्या किया, किसी कंट्री पे अटैक किया? नहीं, किसी कंट्री पे अटैक नहीं किया। israel ने अपने तरफ से UNRWA के ऊपर ban लगा दिया। आप पूछेंगे ये UNRWA क्या है? UNRWA का मतलब है United Nation Relief and Work Agency. ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो यूनाइटेड नेशन के साथ कनेक्टेड है। और देखा जाए तो ये UNRWA का मतलब UNRWA का एग्जैक्टली काम था कि gaza में जो पैलेस्टाइनी फंसे हुए हैं उन लोगों को जो बेसिक नीड है, मतलब खाना, दवाई, ये सब सप्लाई करता था। और अभी israel के तरफ से कहा गया है कि भाई इसके ऊपर ban लग गया, आगे जाके ये UNRWA जो है ये israel से होके gaza के तरफ जा नहीं सकता। मतलब, मतलब ये लोग जो खाना पहुंचाते थे या फिर जो मेडिसिन या फिर जो भी बेसिक नीड है वहाँ के जो पैलेस्टाइन या फिर वहाँ के जो मतलब सिटीजन्स रहते हैं उन लोगों का, वो सिटीजन्स को ये लोग आगे पहुंचा नहीं पाएगा। तो नो डाउट ये सुन के दुनिया में बहुत सारा कंट्री काफ़ी गुस्सा हो गया है। बहुत सारी कंट्री का कहना है कि israel जो ये कर रहा है ये एकदम क्रुएल्टी का नेक्स्ट लिमिट है, आगे जाके अगर किसी को खाना नहीं मिलेगा तो वो ऐसे ही मर जाएगा। ये जो है ये बहुत ही गलत स्टेप है, israel को ये सब करना नहीं चाहिए था। israel अपने तरफ से मतलब कुछ भी करते जा रहे हैं। इतना दिन से देखा जा रहा है कि israel डिफरेंट कंट्रीज के ऊपर अटैक कर रहा है, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर अटैक कर रहा है। ऑन the other side अभी israel एक स्टेप अहेड जाके एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो बेसिक नीड सप्लाई कर रहे हैं उसको क्यों रोका, और वो अपने तरफ से gaza में ये खाना और जो मेडिसिन सप्लाई कर रहे थे उसमें भी israel जाके आगे ban लगा दिया। इसके पीछे एग्जैक्टली रीजन क्या है? तो ये सब सुन के हो सकता है कि आपको israel के ऊपर गुस्सा है, मगर पूरा कहानी सुन लीजिए, इसमें आपका जो व्यू है हो सकता है कि चेंज हो जाए। ऑन the other side अगर हम लोग UNRWA के बारे में जानना चाहते हैं तो हम लोग को पता चलता है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एफिलिएटेड है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। ऑन the other side ये यूनाइटेड नेशन का ही एक पार्ट है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये काफ़ी पुराना है। 1949 में दिसंबर में ये ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया था। उसके बाद से ये ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट लोकेशन में अपने तरफ से ये सारा काम करता है। इसके अलावा भी अगर देखा जाए प्रेजेंटली ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका एम्प्लॉय स्ट्रेंथ है आपका 30,000। आप समझ ही सकते हैं कि कितना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और दुनिया के लगभग सारे देश इसको अपने तरफ से डोनेशन देता है। 2022 में ये जो डोनेशन का टोटल अमाउंट था ये आपका 1.7 बिलियन डॉलर था। तो आप समझ ही सकते हैं कि कितना बड़ा अमाउंट। आज के डेट में अगर हम लोग देखें इंडिया भी अपने तरफ से UNRWA को अपने तरफ से डोनेशन प्रोवाइड करता है। तो नो डाउट ये सब सुनने के बाद आपको लगेगा ही कि भाई UNRWA जो है ये एक लेजिटिमेट ऑर्गेनाइजेशन है, आगे जाके ये ऑर्गेनाइजेशन को रोकना नहीं चाहिए था क्योंकि ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे काम कर रहे हैं। On the other side gaza में जो फंसे हुए हैं उन लोगों के लाइफ में जो प्रॉब्लम है, उन लोगों का जो बेसिक नीड है वही फुलफिल कर रहे हैं। israel को ये करना नहीं था। israel हो सकता है कि भाई किसी के साथ दुश्मनी है तो उसके साथ वार में जा रहे हैं, तब भी हम लोग इसको समझ सकते हैं कि भाई ये दुश्मनी है उन लोगों को अटैक किया इसलिए israel अटैक कर रहा है। मगर israel का ये स्टेप क्यों, ये स्टेप के पीछे israel का कारण क्या है? अभी तक हमने जो देखा ये एग्जैक्टली ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आपको फर्स्ट स्टेप में मिलता है। अगर आप इंटरनेट में सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट स्टेप में मिलेगा। कोई कोई कंट्री है जिन लोगों का मीडिया जो है सिर्फ यही जो पिक्चर है इसको ही पोर्ट्रे कर रहे हैं। ऑन द अदर साइड अगर आप israel का बात सुने तो आपका जो व्यू है वो क्लियर हो जाएगा। israel का कहना है कि ये UNRWA जो संगठन है ये न्यूट्रल नहीं है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए israel के तरफ से बहुत सारे वीडियो भी पब्लिश कर दिया गया है इसके ला-, इसके रिलेटेड। israel का कहना है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये हमास के जो एम्प्लॉय है या फिर हमास के जो मेंबर्स थे या फिर जो हमास के मिलिटेंट्स थे वो लोग आज के डेट में UNRWA के साथ जुड़े हुए हैं, जिसके वजह से ये लोग न्यूट्रली कुछ काम नहीं कर रहे। ऑन द अदर साइड अगर israel के तरफ से मतलब जो क्लेम किया गया है, जो सेवेंथ अक्टूबर को israel के ऊपर अटैक हुआ था उस टाइम में जो israel का डेथ हो गया था उन लोगों का जो बॉडी उस टाइम में मिला था, मतलब जो लोग का डेथ हो गया था israel के सिटीजन्स को, वो बॉडी ये UNRWA के जो एम्प्लॉय है वो लोग उठा के gaza में ले जा रहे थे, जिसका प्रूफ israel के पास है, israel क्लेम कर रहा है। ये गलत है क्योंकि ये जो UNRWA है ये ऑनेस्टली इसको न्यूट्रली काम करना चाहिए। कोई भी संगठन आज के डेट में israel के अनुसार हमास जो है एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है क्योंकि हमास ने इस तरह से अटैक किया है। ऑन द अदर साइड अगर ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन को कोई मतलब ऐसा UNRWA के ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हेल्प मिलता है तो ये गलत है। आपको अगर हेल्प करना है तो ऑब्वियसली आप जो न्यूट्रल मतलब जो सिटीजन्स है, जो लोगों को वार या फिर कोई भी संगठन के साथ कुछ नहीं लेना देना है, जो कंट्री के सिटीजन हैं, जो पैलेस्टाइन के सिटीजन्स हैं, उन लोगों को हेल्प कीजिए। तो israel का कहना है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये कम्प्लीटली गलत है कि UNRWA न्यूट्रल ऑर्गेनाइजेशन है, इसके लिए ही israel ने अपने तरफ से UNRWA को ban किया है। तो आगे जाके क्या होगा, आगे जाके जो gaza के सिटीजन है या फिर gaza में अभी जो जिंदा बचे हैं वो लोगों को आगे जाके इधर israel को अपने तरफ से सरेंडर करना पड़ेगा। हो सकता है कि इसमें बहुत सारा हमास के जो मिलिटेंट्स है वो भी है। ऑन द अदर साइड अगर वो लोग अपने तरफ से सरेंडर नहीं करते तो उन लोगों को जो है भूख प्यास से मर जाना पड़ेगा। तो नो डाउट ये सुन के आप बोल नहीं सकते कि भाई ये तो israel का भी एक स्टेप हो सकता है, क्योंकि israel तो पहले ही हमास को ये बोल के रखा है कि यार सरेंडर करो या तुम मरो, और वही स्टेप israel अपने तरफ से कर रहा है। हो सकता है कि ये israel का जो हमास के साथ वार है उसका ही एक step. On the other side Israel अपने तरफ से क्लेम भी कर रहा है कि भाई हम लोग के पास प्रूफ है, आगे आप चाहते हैं तो हम लोग ये प्रूफ भी दिखा सकते हैं। israel अपने तरफ से यूएन में जाके ये क्लेम किया है, israel का जो रिप्रेजेंटेटिव है यूएन में वो उन्होंने अपने तरफ से एक वीडियो पब्लिश किया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ये अगर है, अगर कोई ऐसा इतना बड़ा इतना पुराना ऑर्गेनाइजेशन अपने तरफ से न्यूट्रल नहीं रह के कोई भी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन के हेल्प करते हैं तो ये गलत है।
तो कंप्लीटली ये डिपेंड करता है कितना बात सही है, क्योंकि मैंने अपने तरफ से एग्जैक्टली israel का क्या कहना है, ऑन द अदर साइड क्या डेटा अवेलेबल है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपके सामने लाया। और ये बात भी सही है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है, मतलब israel का ये जो क्लेम है, ये अभी नहीं, israel ये क्लेम बहुत पहले ही कर चुका था कि भाई ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये न्यूट्रली काम नहीं कर रहा है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये बायस्ड है, जिसके वजह से आज के डेट में डिफरेंट कंट्रीज अपने तरफ से UNRWA का जो फंडिंग है वो रोक दिया है या फिर उस लेवल पे फंडिंग नहीं कर रहे इनिशियली वो लोग जैसे कर रहे थे। अगर हम लोग UNRWA का फंडिंग चेक करें तो सबसे ज़्यादा जो फंडिंग मिलता है UNRWA को वो है आपका यूएस से। उसके बाद अगर हम लोग देखें डिफरेंट कंट्रीज है, ऑल ओवर वर्ल्ड से इसको फंडिंग मिलता है। आज के डेट में US, Germany, Norway, Sweden, France, EU, Saudi, Canada और भारत भी UNRWA को फंडिंग करता है। मगर जब से israel ने क्लेम किया है कि UNRWA न्यूट्रल नहीं है, at that point of time से यूएस और ईयू को अगर हम लोग देखें वो लोग अपने तरफ से जो फंडिंग है वो घटा दिया है। पहले जैसे वो लोग अपने तरफ से UNRWA को फंडिंग नहीं कर रहे। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इंडिया के बारे में, आप पूछ ही सकते हैं कि भैया इंडिया का क्या स्टैंड है। इंडिया ने प्रेजेंटली इसको लेके कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया। इससे पहले ही इंडिया ने अपने तरफ से UNRWA को एक प्रॉमिस करके रखा था कि भाई हम लोग अपने तरफ से इस फिनेंशियल ईयर में 5 मिलियन डॉलर आप लोगों को फंडिंग करेंगे, जिसमें ऑलरेडी इंडिया ने 2.5 मिलियन डॉलर रिलीज कर दिया है। रिमेनिंग जो है अभी भी रिलीज नहीं किया गया है। आगे इंडिया क्या करेगा ये अगर जानना है तो हम लोग को वेट करना पड़ेगा। On the other side India की तरफ से अभी भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट आया नहीं है इस मैटर में। हो सकता है कि इंडियन गवर्नमेंट आगे जाके israel के साथ बात करे या फिर यूएस के साथ बात करे इस मैटर में। ऑन द अदर साइड यूएन में भी इंडिया अपने तरफ से बात करे कि भाई आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है, एग्जैक्टली यूएन का जो स्टैंड है, यूएन का जब पूछा गया कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, at that point of time UN बोला नहीं नहीं, हम लोग का UNRWA का जो भी मतलब मेंबर्स है वो लोग तो अपना सिर्फ काम कर रहे हैं, वो लोग बहुत ही न्यूट्रली काम करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब जो israel बोल रहा है ये झूठ बोल रहा है। तो नो डाउट अगर घर के बच्चे के बारे में कंप्लेन करोगे तो पापा मम्मी तो हमेशा बोलेगा कि भाई मेरा बच्चा जो सबसे अच्छा है वो किसी ने किसी के साथ मारपीट भी नहीं किया, वो एकदम इनोसेंट है। तो कुछ ऐसा ही हम लोग को देखने को मिला। इसके अलावा भी अगर देखें यूएन के जो जनरल सेक्रेटरी है वो एक लेटर लिखा है israel को, israel के वो अपील किया है कि आप ऐसा मत कीजिए, आप इसको ban मत कीजिए, ये जो ban है आप रिमूव कर लीजिए, वरना आगे जाके gaza में जो रह रहे हैं उन लोगों का डेथ हो जाएगा, वो लोग को खाना पीना नहीं मिलेगा, वो लोग और वहाँ बहुत सारे जो मतलब मेडिसिन अगर नहीं मिलेगा, वो लोग का खाना पीना नहीं मिलेगा, at that point of time Gaza में हो सकता है आगे डिफरेंट टाइप ऑफ डिजीज जो है वो भी ग्रो करे। तो नो डाउट ये one of the major issue है। आगे जाके israel ये बात मानेगा या नहीं मानेगा, मुझे तो नहीं लगता है कि israel मानने वाला है, क्योंकि israel का क्लीन एंड क्लियर फार्मूला है कि भाई अगर आपको, अगर आप हमास से हो तो आप सरेंडर करो, अगर आप सरेंडर नहीं करोगे तो आपको मरना पड़ेगा। तो यही जो कॉन्सेप्ट है israel फॉलो कर रहे हैं और इस कॉन्सेप्ट का ये, ये एक अल-, अलग सा स्टेप है। ऑन द अदर साइड एक मेजर फैक्टर है, अगर israel सच बोल रहा है तो हम लोग समझ सकते हैं कि इसलिए israel ने ये स्टेप लिया, मगर आगे जाके जो gaza में सिटीजन्स है, जो पैलेस्टाइन के सिटीजन्स है, वो लोग तो बेकार में अपने तरफ से उन लोग का मतलब ये जो प्रॉब्लम है वो फेस करेगा, हो सकता है कि उन लोग का डेथ भी हो जाए, तो इसके लिए कौन जिम्मेदार होगा।
ऑन द अदर साइड एक और क्वेश्चन अराइज करता है कि यूएस को इस बारे में हो सकता है कि कुछ पता है, क्योंकि यूएस और ईयू जो है वो बहुत पहले से ही अपना जो फंडिंग का लेवल है वो डिक्रीज कर दिया था, तो हो सकता है कि यूएस को इस बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन पता है। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। आगे ऐसे इंटरेस्टिंग और भी वीडियोस मैं चैनल में लाता रहूंगा। मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है Atanu Paul, that is A T A N U space P A U L. बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो वहाँ आपको लिए अवेलेबल है, आप वहाँ जा सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या वीडियो देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा भी जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।